तो ट्रीटमेंट को ध्यान से सुनना, काफी इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट है और ट्रीटमेंट से टेन मार्क्स का क्वेश्चन आता है Pharmacology में 4th semester में। और आपको जो सेकंड सेम है आपको भी क्वेश्चन आता है ट्रीटमेंट में। bsc nursing सेकेंड ईयर वहां पर भी क्वेश्चन आता है ट्रीटमेंट से। और ट्रीटमेंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है parkinson का, तो ध्यान से सुनना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरा लेक्चर एक तरफ, ट्रीटमेंट एक तरफ। चलिए स्टार्ट करते हैं treatment of parkinson.
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
तो देखो parkinson हो क्यों रहा है, हमें पता है parkinson जो है डोपामिन की कमी से हो रहा है। और डोपामिन की कमी कहाँ हो रही है? ब्रेन में। मतलब ब्रेन में डोपामिन की कमी हो रही है, जिसकी वजह से हमें हो रहा है parkinson Disease. तो सर एक काम करते हैं, ब्रेन में डोपामिन बढ़ा देते हैं, और जब ब्रेन में डोपामिन बढ़ा देंगे तो parkinson होगा ही नहीं। चलिए करके देखते हैं, ब्रेन में डोपामिन बढ़ा के देखते हैं। तो कैसे बढ़ाएंगे? Suppose this is the brain, okay. अब ब्रेन में आपको क्या बढ़ाना है? डोपामिन जो है न्यूरोट्रांसमीटर आपको बढ़ाना है। पर हम कैसे बढ़ाएंगे? क्योंकि ब्रेन के चारों तरफ होती है ब्लड ब्रेन बैरियर। क्या होती है ब्रेन के चारों तरफ? ब्रेन के चारों तरफ होती है बी बी बी। सर एक बी बी संभाली नहीं जाती, आप एक और बी लगा दिए। हाँ जी, B B B blood brain barrier होती है ब्रेन के चारों तरफ। और ब्रेन के चारों तरफ अगर ब्लड ब्रेन बैरियर होता है, मतलब यहां पर कोई भी मॉलिक्यूल आसानी से अंदर ब्रेन तक नहीं पहुंच सकता। हम काफी कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है भाई, हमारे पास हमारे ब्रेन तक कोई भी हमारी मर्जी के बिना नहीं पहुंच सकता। वो बात अलग है कोई वायरस हो, कोई बैक्टीरिया हो, कोई बहुत ही छोटा पार्टिकल हो तो वो चल जाता है, कभी ब्लड वेसल में होके चल जाता है, पर ऐसे जनरली कोई भी नहीं जा पाता ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके। ठीक है सर, हमें यहाँ तक क्लियर हो गया कि ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करना काफी मुश्किल होता है, क्योंकि ये जो ब्लड ब्रेन बैरियर होती है ये हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करके रखती है। Suppose this is the brain, तो ब्रेन को प्रोटेक्ट करके रखती है ब्लड ब्रेन बैरियर, और यहाँ से कोई भी इजीली क्रॉस नहीं हो सकता और ब्रेन के पास तक नहीं आ सकता। पर हमें तो डोपामिन को पहुंचाना है ब्रेन के पास तक, तो हम कैसे पहुंचाएंगे? तो अगर मैं डोपामिन दूंगा डायरेक्टली तो डोपामिन जो है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर सकता। अरे तो और दिक्कत हो गई, डोपामिन दे रहे हैं तो भी वो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पा रहा, और जब ये बी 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 को क्रॉस नहीं कर पाएगा तो ये ब्रेन तक नहीं पहुंच पाएगा, तो फिर करे क्या? तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, ब्रेन तक डोपामिन पहुंचाने के लिए, सपोज यहां पर है ब्रेन और हमें पहुंचाना है डी से डोपामिन, और डोपामिन खुद तो जा नहीं सकता, तो हमें देना पड़ेगा डोपामिन का प्रीकर्सर। डोपामिन का प्रीकर्सर होता है levodopa.
levodopa से डोपामिन बनता है। ध्यान से सुनना, जो levodopa होता है, दिस इज levodopa, इस levodopa से डोपामिन बनता है। अब डोपामिन खुद तो क्रॉस नहीं कर सकता ब्लड ब्रेन बैरियर को, पर इसका प्रीकर्सर जो है levodopa, ये इजीली क्रॉस कर लेता है ब्लड ब्रेन बैरियर को और पहुंच जाता है ब्रेन में। और ब्रेन में पहुंचने के बाद ये levodopa जो है डोपा डी कार्बोक्सिलेज के मदद से, ध्यान से सुनना, तो देखिए ध्यान से सुनना, मैं आपको और अच्छे से समझाता हूं। यहाँ पर होता है ब्लड ब्रेन बैरियर और ये आपका है ब्रेन। ओके, अब हमने देखा कि डोपामिन जो है ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पा रहा, ये बी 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 को क्रॉस नहीं कर पा रहा, तो हमने दिया levodopa, क्योंकि levodopa बाद में डोपामिन में ही बदलता है, ये एक प्रीकर्सर है, तो हमने दिया levodopa और इस levodopa ने ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर लिया और ये चल गया ब्रेन में। अब जैसे ही ये levodopa ब्रेन में जाता है तो यहां पर एक एंजाइम होता है जिसका नाम है डोपा डी कार्बोक्सिलेज। इस एंजाइम की प्रेजेंस में ये levodopa अंदर जाकर डोपामिन बना लेता है, डोपा डी कार्बोक्सिलेज। चलिए बढ़िया है सर, डोपामिन खुद तो अंदर नहीं गया पर हमने दे दिया levodopa और ये levodopa ब्रेन में जाकर बना लेता है डोपा डी कार्बोक्सिलेज की मदद से डोपामिन, तो ब्रेन में डोपामिन बन गया। पर सर एक डाउट है, क्या ये levodopa बाहर ही डोपामिन नहीं बना लेगा? और अगर ये levodopa ने बाहर ही डोपामिन बना लिया तो ये तो अंदर जा ही नहीं पाएगा, क्योंकि डोपामिन तो क्रॉस ही नहीं कर पाता। ध्यान से सुनना, आपने बोला कि ये ब्लड ब्रेन बैरियर है बी बी बी, ओके, और यहां पर है ब्रेन, और ब्रेन के पास डोपामिन नहीं जा सकता, तो हमने दे दिया levodopa. ये levodopa ब्रेन में आके डोपामिन बना रहा है, पर सर क्या ये levodopa जो है बाहर ही डोपामिन में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा? अगर ये बाहर ही डोपामिन में कन्वर्ट हो गया तो ये इसको क्रॉस ही नहीं कर पाएगा बीबीबी को। तो ऐसा क्या है कि ये जो अंदर जाके ही कन्वर्ट हो रहा है, बाहर भी कन्वर्ट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। तो ये बाहर भी कन्वर्ट हो सकता है, तो फिर करेंगे क्या? देखो यहाँ पर levodopa को देते हैं, क्योंकि levodopa जो है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर लेता है, और ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करने के बाद जब वो ब्रेन में जाता है तो ब्रेन में होता है डोपा डी कार्बोक्सिलेज, जिसकी मदद से वो डोपामिन बढ़ा लेता है, मतलब ब्रेन में डोपामिन बन गया। पर क्या होगा कि ये levodopa ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करने से पहले, ये levodopa ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करने से पहले ही अगर डोपामिन बना ले तो, तो क्या करें? तो हम देते हैं levodopa के साथ carbidopa. ध्यान से सुनना, levodopa के साथ, मैं आपको अच्छे से बताता हूं, levodopa के साथ हम देते हैं carbidopa. ये carbidopa levodopa को बाहर बदलने से रोकता है। चलिए देखिए, ये है ब्लड ब्रेन बैरियर, क्या है? बी बी बी, और ये levodopa जो है ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर लेता है, और ये levodopa बाहर डोपामिन में बदल सकता है, इसलिए हमको देना पड़ता है carbidopa. ये carbidopa क्या करता है, इस levodopa को डोपामिन में बाहर बदलने ही नहीं देता, और अगर ये बाहर नहीं बदलेगा तो ये ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके अंदर जाएगा। समझ में आ गए? तो हमें levodopa के साथ carbidopa भी देना पड़ता है, क्योंकि होता क्या है, levodopa जो है बाहर ही डोपामिन बना सकता है, और ये किसकी मदद से होता है, पेरिफेरल डोपा डी कार्बोक्सिलेस। देखिए ध्यान से सुनिए, यहाँ पर मैं बनाता हूं आपके लिए ब्लड ब्रेन बैरियर, और यहाँ पर मैं आपके लिए बनाता हूं levodopa, और ये levodopa ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके ब्रेन में पहुंचा, और इस levodopa ने किसकी मदद से, डोपा डी कार्बोक्सिलेस डी डी की मदद से बनाया डोपामिन, डोपा डी कार्बोक्सिलेस की मदद से बनाया डोपामिन। और ये सब कहाँ हो रहा है, ब्रेन के अंदर हो रहा है। पर क्या होगा कि अगर ये levodopa बाहर ही डोपामिन बना ले तो, तो ये किस एंजाइम की मदद से बनाता है, levodopa जो है डोपामिन में कन्वर्ट होता है बाहर, अंदर तो हमें पता है डोपा डी कार्बोक्सिलेस की मदद से बनाता है, बाहर ही कन्वर्ट हो जाएगा तो वो किस एंजाइम की प्रेजेंस में होगा, वो होगा पेरिफेरल डोपा डी कार्बोक्सिलेस की प्रेजेंस में। जो levodopa है वो बाहर ही डोपामिन बना लेता है। ओके, अब अगर levodopa बाहर ही डोपामिन बना लेगा तो दिक्कत है, तो हमें इस एंजाइम को रोकना पड़ता है, और इस एंजाइम को रोकने के लिए हम देते हैं carbidopa. जैसा कि मैंने आपको कहा था, carbidopa जो है levodopa को डोपामिन में बाहर बदलने नहीं देता, तो ये carbidopa कैसे बदलने नहीं देता, ये carbidopa जो है इस एंजाइम को इनहिबिट कर देगा। अगर एक बात बताओ, levodopa बाहर बदल रहा है डोपामिन में, किस एंजाइम के प्रेजेंस में, इस एंजाइम के प्रेजेंस में, और अगर इस एंजाइम को मैं रोक दूं तो levodopa बाहर डोपामिन में बदलेगा ही नहीं, और levodopa ब्रेन के अंदर जाके डोपामिन में बदलेगा। तो इस एंजाइम को रोकने के लिए मुझे देना पड़ता है carbidopa. तो levodopa के साथ हम देते हैं carbidopa, ताकि levodopa ब्लड ब्रेन बैरियर के बाहर कन्वर्ट ना हो जाए। I hope मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। और भी हम स्ट्रेटेजी देते हैं, यहाँ पे आप देखिए डोपामिन एगोनिस्ट देते हैं। डोपामिन एगोनिस्ट का मतलब होता है कि ये जो है जाकर रिसेप्टर की एक्टिविटी को बढ़ाएंगे। जब डोपामिन के रिसेप्टर ज्यादा एक्टिवेट होंगे तो डोपामिन वो ज्यादा अटैच करेंगे, और जब डोपामिन ज्यादा अटैच होगा तो उतनी ही ज्यादा डोपामिन की सिग्नलिंग होगी। तो यहाँ पर हम देते हैं डोपामिन एगोनिस्ट, जो कि रिसेप्टर की एक्टिविटी को बढ़ाते हैं, डोपामिनर्जिक रिसेप्टर की एक्टिविटी को। और दे सकते हैं हम एंटीवायरल मेडिकेशन, जो कि प्रोडक्शन बढ़ाए डोपामिन का। चलिए यहाँ तक आपको क्लियर है कि डोपामिन का प्रोडक्शन बढ़ा देते हैं, एंटीवायरल मेडिकेशन दे देते हैं और स्टिमुलेट कर देते हैं डोपामिनर्जिक रिसेप्टर को, क्योंकि जितना ज़्यादा रिसेप्टर स्टिमुलेट होगा उतना ही ज़्यादा डोपामिन को वह बाइंड करेगा और उतना ही ज़्यादा सिग्नलिंग होगी।
और क्या कर सकते हो आप? आप दे सकते हो inhibitor of C O M T. C O M T क्या करता है? डिग्रेड करता है डोपामिन को और levodopa को। एक बात बताइए, levodopa को और डोपामिन को अगर आप तोड़ोगे तो फिर डोपामिन को तोड़ोगे तो डोपामिन की कमी, और levodopa को तोड़ोगे तो डोपामिन बनने की कमी। दोनों कंडीशन में क्या हो रहा है? डोपामिन कम हो रहा है। अगर आप levodopa को तोड़ रहे हो, डोपामिन को तोड़ रहे हो, तो डोपामिन को तोड़ने से डोपामिन की कमी, और levodopa को तोड़ोगे तो डोपामिन बनेगा नहीं। एक तो पहले जो है उसको तोड़ रहे हो और नए वाले को बनने नहीं दे रहे हो। तो ये कौन करता है? ये करता है सी ओ एम टी, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इनहिबिटर्स देते हैं सी ओ एम टी के। जब हम सी ओ एम टी को रोक देंगे तो ना तो वो डोपामिन को तोड़ेगा ना वो levodopa को तोड़ेगा, और अगर वो टूटेंगे नहीं तो वो हमारे ब्रेन में रहेंगे। तो इसीलिए हम देते हैं इनहिबिटर्स ऑफ सी ओ एम टी, क्योंकि ये जो सी ओ एम टी होता है ना एंजाइम, ये सी ओ एम टी डिग्रेड करता है, तोड़ता है डोपामिन को और levodopa को। दोनों को तोड़ेगा तो हमें तो दिक्कत है, तो हमें इस एंजाइम को रोकना पड़ेगा, और इस एंजाइम को रोकने के लिए हम देते हैं इनहिबिटर्स। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, हम देते हैं सेलिजिनाइट। क्योंकि क्या होता है, ध्यान से सुनना, यहाँ पर होता है एक एंजाइम माओ बी, और ये माओ बी जो है डोपामिन को तोड़ता है। तो हमें क्या करना होता है, इस माओ बी को रोकना होता है। तो माओ बी को रोकने के लिए हम देते हैं सेलिजिनाइट। ये सेलिजिनाइट जो है माओ बी के काम को रोक देगा, और अगर माओ बी के काम रुक गए मतलब डोपामिन टूटना बंद हो गया। तो यहाँ पर अगर डोपामिन नहीं टूटेगा मतलब डोपामिन और ज्यादा रहेगा ब्रेन में। तो हम क्या देंगे, सेलिजिनाइट। तो सेलिजिनाइट जो है माओ बी को रोकता है और यहाँ पर कॉम्ट को भी रोकते हैं। तो देखिए माओ बी और कॉम्ट दोनों ही डोपामिन को तोड़ते हैं, दोनों की इनहिबिटर हमें देने पड़ते हैं, ठीक है। कॉम्ट के लिए इनहिबिटर दे दो और माओ बी के लिए यहाँ पर मैंने स्पेसिफिक नाम लिखा हुआ है सेलिजिनाइट इनहिबिटर। चलिए, तो अगर हम टूटने से रोक लेंगे मतलब डोपामिन बढ़ जाएगा। अब होता क्या है, जैसे ही हमारी बॉडी में, जैसे ही हमारे ब्रेन में डोपामिन का लेवल कम हो जाता है तो एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़ता है। तो हमें इस कंडीशन में एंटी कोलिनर्जिक देना पड़ता है, क्योंकि अगर एसिटाइल कोलिन बढ़ता है ना तो उसको रोकने के लिए एंटी कोलिनर्जिक ड्रग्स होती है। ओके, तो ये जो है ट्रेमर्स को रोकते हैं, ट्रेमर्स को सही करते हैं, जो आपकी बॉडी धूसती है, स्पेशली जो आपके हाथ धूसते हैं उसको सही करते हैं एंटी कोलिनर्जिक ड्रग। यहाँ तक क्लियर हुआ आपको? जैसे ही आपके ब्रेन में डोपामिन की कमी होती है एसिटाइल कोलिन बढ़ जाता है, इसलिए हमें देनी पड़ती है एंटी कोलिनर्जिक ड्रग जैसे बेंस्ट्रोपिन। चलिए नेक्स्ट आपको लिखा हुआ है deep brain stimulation. Deep brain stimulation में क्या होता है कि इलेक्ट्रिक डिवाइस को आपके ब्रेन में इम्प्लांट करते हैं और वो जो है सिग्नलिंग करता है फिर, क्योंकि हमने देखा था सिग्नलिंग रुक गई थी। सिग्नलिंग कैसे रुक गई थी, यहाँ पर मैंने आपको बताया था, देखो वेट ए मिनट में आपको समझाता हूँ।
अभी बताता हूँ, सिग्नलिंग रुक गई थी ना, हमने देखा था। हाँ जी, ये रहा, हमने देखा था डोपामिनर्जिक न्यूरॉन नहीं है मतलब डोपामिन नहीं है, और डोपामिन नहीं है मतलब पार्स कॉम्पैक्टा तक सिग्नल नहीं जा रहे, पार्स रेटिकुलेटा तक सिग्नल नहीं जा रहे, फिर थैलेमस तक सिग्नल नहीं आ रहे। तो ये सारे सिग्नलिंग को वापस शुरू करना पड़ेगा, तब जाके मूवमेंट सही होगी। तो इन सिग्नलिंग को हम शुरू कैसे करेंगे? इन सिग्नलिंग को हम शुरू करेंगे with the help of deep brain stimulation. और इस टेक्निक में एक डिवाइस को हम इम्प्लांट करेंगे ताकि इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है जनरेट हो जाए, और अगर इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट हो जाते हैं तो वापस जो है सिग्नलिंग हो जाती है और हमारे मोटर फंक्शन धीरे धीरे वापस सही होने लग जाते हैं। ठीक है, ये सिम्टम्स आप देख लेना, एंटीसाइकोटिक वगैरह भी देते हैं हम, जो साइकोसिस मतलब पागलपन प्रिवेंट करे। चलिए, तो ये था आज का आपका टॉपिक। ट्रीटमेंट काफी अच्छे तरह से हमने पढ़े हैं, इसके काफी इंपॉर्टेंट है, टेन मार्क्स में Pharmacology में पूछे जाते हैं, Pharmacology में यूनिट फिफ्थ में दे रखे हैं। ठीक है, levodopa, carbidopa, ये सब। ये था आज का आपका टॉपिक Parkinson, जो कि bsc nursing, b pharmacy, BSc सभी जगह पे था और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और फार्मेसी वालों के लिए, नर्सिंग वालों के लिए तो कई सेमेस्टर में आता है, सेकंड सेम में है, फोर्थ सेम में है, कई सेमेस्टर में parkinson है, parkinson का ट्रीटमेंट है। तो ये डिजीज काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी ही है। I hope आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। कोई भी डिजीज अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप हमें कमेंट करें, हम उसके ऊपर लेक्चर बनाएंगे। साथ ही साथ ये नोट्स आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से मिलेंगे, और व्हाट्सएप ग्रुप से कैसे जुड़ना है मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे रखी है, how to join super subscription, आप उसे देखिए और उसका प्रोसीजर फॉलो करके आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़िए। टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट मिलती है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और टेलीग्राम की लिंक भी इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आपको टेलीग्राम की लिंक ओपन नहीं होती है तो आप टेलीग्राम पे जाके सर्च कीजिए Depth of biology, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.